आप सभी को मेरा नमस्कार, फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Bilefix तीन सौ दवाई के बारे में और Bilefix तीन सौ जो दवाई होती है इस दवाई की पूरी डिटेल जानेंगे, इसलिए इस वीडियो को आप बिल्कुल आखिरी तक देखें। अगर आप इस दवाई के बारे में जानना चाहते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में बहुत अच्छे से इस दवाई के बारे में समझाऊंगा, इसलिए इस वीडियो को आप बिल्कुल आखिरी तक देखें। आपको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप सही जगह आए हैं। और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको ए से लेके जेड तक दवाइयों की सीरीज़ और काफ़ी हेल्थ टिप्स भी आपको इस चैनल पर देखने को मिलेंगी। चलिए शुरू करते हैं। देखिए Bilefix दवाई, देखिए एक कंपनी का नाम है। इस कंपनी का मैन्युफैक्चरर की अगर बात करें तो डॉक्टर रेड्डी द्वारा इस दवाई को जो है बनाया गया है। और इसके कंपोजिशन की अगर बात करें तो इसके अंदर पाया जाता है ursodeoxycholic acid. ये जो ursodeoxycholic acid जो होता है इसका मेन एक्शन क्या होता है वो हम आगे इसी वीडियो में जानेंगे। देखिए बात कर लेते हैं इसके उपयोगों की। देखिए इस दवाई के सबसे बड़ा उपयोग की अगर बात करें तो प्राइमरी बाइलरी सिरोसिस में इस दवाई का उपयोग किया जाता है। देखिए सिरोसिस एक टर्म होती है जो कि लिवर के लिए की जाती है। जब भी लिवर में इन्फ्लामेशन हो जाता है, लिवर में डैमेज होने लग जाता है, तो इस कंडीशन को सिरोसिस बोलते हैं। और देखिए ये जो सिरोसिस है, सिरोटिक लिवर जो है, हमारा जो लिवर होता है उसमें क्या होता है, एक पित्त की थैली होती है, उसका बहुत बड़ा रोल होता है लिवर की हेल्थ के ऊपर। ये जो पित्त की थैली होती है वो धीरे धीरे क्या होता है, डैमेज होने लग जाती है, सिकुड़ने लग जाती है। तो उसकी वजह से क्या होता है, ओवरऑल जो लिवर की हेल्थ है वो काफ़ी कमज़ोर हो जाती है। तो उस हेल्थ को बनाए रखने के लिए Bilefix दवाई का उपयोग किया जाता है। देखिए दूसरा उपयोग की अगर बात करें तो गॉल ब्लैडर स्टोन में इस दवाई का उपयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है। देखिए पित्त की थैली में जब पथरी हो जाती है तब इस दवाई का उपयोग किया जाता है। देखिए क्या होता है, बाइल डक्ट जो होती है जो लिवर से निकलती हुई कनेक्ट करती है गॉल ब्लैडर को, तो यहाँ पे क्या है कि जब सिकुड़न पैदा होती है तो उस वजह से क्या होता है, यहाँ पर जो है ऑब्स्ट्रक्शन होने लग जाता है, रुकावट होने लग जाती है। रुकावट की वजह से क्या है, धीरे धीरे जो है पथरी बनने लग जाती है और ये जो पथरी है वो काफ़ी हार्ड होने लग जाती है। तो उसको सॉफ्ट करने के लिए, उसको डिसॉल्व करने के लिए Bilefix दवाई का उपयोग किया जाता है। जब भी देखिए डॉक्टर के पास में पेशेंट आता है पेट दर्द की शिकायत लेके, और देखिए इसका जो पेट में दर्द होता है वो राइट साइड में जो है दर्द होता है पथरी का। तो जब पेशेंट डॉक्टर के पास में जाता है, डॉक्टर चेकअप करता है, सोनोग्राफी करता है, तब पता चलता है कि पित्त की थैली में स्टोन है। तो उसके बाद में क्या होता है, डॉक्टर इस दवाई का उपयोग जो है पेशेंट को बताता है। देखिए क्या होता है कि जो हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल होता है वो जमने लग जाता है बाइल डक्ट में और वो स्टोन का रूप ले लेता है, पथरी का रूप ले लेता है। तो ये दवाई क्या करती है, इस पथरी को डिसॉल्व करने का काम करती है। और स्पेशली जब ये पथरी पंद्रह एम एम से छोटी होती है, जब पंद्रह एम एम से छोटी ये पथरी होती है तब इस दवाई का जो है बहुत अच्छा असर देखने को मिलता है। देखिए साइड इफ़ेक्ट्स जान लेते हैं, क्योंकि कई बार पेशेंट भी डॉक्टर से पूछता है कि डॉक्टर साहब कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं होगा इस दवाई का। तो देखिए साइड इफ़ेक्ट्स की अगर बात करें तो पेट में दर्द किसी किसी पेशेंट में देखने को मिला है। इसके अलावा डायरिया और बाल भी झड़ सकते हैं इस दवाई को लेने के बाद में। इसके अलावा ईचिंग हो सकती है ये एलर्जी की वजह से। देखिए इसके अलावा पेट से जब जीव थोड़ा है ख़राब हो सकता है। तो ये कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो इस दवाई को लेने के बाद में देखने को मिल सकते हैं। ऐसा नहीं होता है कि हर पेशेंट में ये सारे साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं, इसलिए इस दवा का उपयोग आप डॉक्टर की सलाह से ही करें। तो देखिए ये था Bilefix तीन सौ दवाई के बारे में। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ आप कमेंट करें, इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।